Director producer Rakeysh Omprakash Mehra ji जब अपनी क्लासिक फिल्म rang de basanti के म्यूजिक ट्रैक पर काम कर रहे थे तो उन्होंने lata mangeshkar जी की पर्सनालिटी में एक ऐसी चीज देखी जिसको देखकर वो हैरान रह गए। <laughs> उस समय lata mangeshkar जी की उम्र छिहत्तर इयर्स थी और उस उम्र में भी उन्होंने लता जी को कुछ ऐसा करते हुए देखा जो उस समय के कई यंग सिंगर्स भी नहीं करते थे। एक्चुअली बात है luka chhupi गाने की। luka chhupi जो लता जी ने अपने आवाज में हमेशा हमेशा के लिए अमर कर दिया। तो इस गाने की रिकॉर्डिंग फिफ्टींथ नवंबर यानी पंद्रह नवंबर को चेन्नई में फिक्स की गई, जहां पर ए आर रहमान सर का स्टूडियो था। लता जी ने राकेश जी को फोन किया कि वो नौ या फिर दस तारीख में नवंबर में चेन्नई पहुंच जाएंगी। अब राकेश जी को लगा कि लता जी इतनी जल्दी शायद सिर्फ इसलिए आ रही होंगी क्योंकि उनका पर्सनल कुछ काम होगा। लेकिन जब उनको असली वजह पता चली लता जी के जल्दी वहां पहुंचने की तो वो अमेज्ड रह गए। एक्चुअली लता जी luka chhupi की प्रॉपर रिहर्सल्स चाहती थी। रिहर्सल, वो भी lata Mangeshkar ji, nightangle of India, इतने वास्ट एक्सपीरियंस के बाद वो एक गाने के लिए रिहर्सल करना चाहती हैं और वो भी चार दिन लगातार, हर दिन। ये थॉट he sink in होने में राकेश जी को टाइम लग गया, क्योंकि राकेश जी कहते हैं कि उनको आदत नहीं थी इस तरह के सिंगर के साथ काम करने की जो रिहर्सल्स पे यानी प्रैक्टिस पे इतना फोकस करते हैं, इतना ध्यान देते हैं। और साथ ही साथ उनके हिसाब से तो उनको पता भी नहीं चलता था कि सिंगर्स उनकी फिल्मों के लिए कब आए और कब गए। आते थे, रिकॉर्डिंग करते थे और चले जाते थे। राकेश जी को पता जब तक लगता तब तक सिंगर्स जा चुके होते थे। तो उनके लिए ये पूरा experience and focusing on rehearsals was a total new experience. तो खैर अगले दिन से उनके लिए स्टूडियो बुक करवाया गया। विदाउट फेल लता जी हर दिन अपॉइंटेड टाइम पर पहुंचती और पूरी मेहनत से इस गाने का रिहर्सल शुरू करती। गाने का दिन आया, रिकॉर्डिंग का दिन पंद्रह नवंबर। स्टूडियो में चेयर रखी गई, पानी रखा गया, उनके रेस्ट के लिए अरेंजमेंट्स किए गए। राकेश जी कहते हैं कि इस गाने की रिकॉर्डिंग कंप्लीट होने में पूरा आठ घंटा यानी एट आवर्स लगे और without resting for a bit, बिना बैठे बिना आराम किए लता जी लगातार आठ घंटे तक माइक के सामने खड़ी रही और गाती रही। उनकी पूरी कोशिश सिर्फ इस बात पे थी कि ये गाना बेस्ट कैसे बनाया जाए और उस लेवल पर आकर उनकी ये शिद्दत, अपने क्राफ्ट के प्रति वफादारी देखकर राकेश जी अमेज्ड थे। उनके लिए मानो ये सब कुछ पहली बार हो रहा था और शायद इसीलिए कहा जाता है कि lata mangeshkar जी जैसा कोई दूसरा नहीं हो सकता। और साथ ही साथ वो कहावत भी याद आती है कि practice makes a man और अ वुमेन परफेक्ट, ये कभी पुराना नहीं हो सकता। This is the thumb rule.
तो क्यों दोस्तों, क्या आपको ये कहानी पता थी? और अगर नहीं तो ये कहानी आपको लगी कैसी, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर काबिल लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके एक एक लाइक, एक एक कमेंट, एक एक सब्सक्रिप्शन से मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है। मुझे इस बात की मोटिवेशन मिलती है कि मैं और बेहतर कहानियां आप तक ला सकूं। So on this note, till the next time we meet again, bye bye for now.